नमस्कार, NIOS के DL8 के इस कारिक्रम में आप सभी का स्वागत है आज हम भाषा शिक्षन के कॉर्स कोड 503 के अंतरगत पठन की विभीद प्रकार की विधियां जो है उन पर विस्तिच चर्चा करेंगे पठन भाषा कोशल में अपने आप में एक महत्वपून कोशल है पठन के जब विभीद प्रकारों की हम चर्चा करते हैं तो हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि पठन है क्या पठन एक कला है मनुष्य के व्यक्ति के त्विकास और सफल अभी व्यक्ति के लिए इससे समझना अत्यन्ति आवशक है अर्थ ग्रहन करने के लिए भाषा शुक्षन के प्रमोकुद्धिशों में से पठन एक है और इससे प्राप्त करने के लिए इसका विस्तार समझना होगा लिखित लिपी जो है उसके साथ साथ हम पठन का जो अर्थ है उसको समझने का प्रियास करते हैं पठन का अर्थ क्या है लिखित लिपी संकेतों को देखकर पाठक के मन में जो अर्थ बिम्ब बनता है उसे हम पठन कहते हैं पठन में चिंतन के प्रिक्रियावी सम्मिलित होती है, अर्थार्थ ध्वानियों के प्रतिबध शब्दों को पहचान कर उनको मुख से उच्चारित किया जाता है, और इस उच्चारन करने की जो कला है, जो कोशल है, उसे हम पठन के अंतरगत लेकर के आते हैं, पठन में अत्यंत महत्वपून है, पठन क्या है, ये जानने के बाद आज का जो हमारा मुख्य विशे है, जिस पर हम चर्चा करने के लिए आज यहां आमने सामने हैं, उसमें हम पठन के प्रकारों पर आप विससे चर्चा करेंगे, पठन में सबसे पहले आता है सैस्वर वाचन मोन वाचन और समवेत वाचन, पठन में मुख्य ये तिन प्रकार के वाचन और तिन प्रकार के पठन दोनों आते हैं, सैस्वर पठन, मोन पठन और समवेत पठन, सैस्वर क्या है, सैस्वर किसी भी गध्धांस को, पध्धांस को, लेख को या पाठे सामगरी जो भी हमारा उसे जब हम स्वर के साथ उसका पढ़ते हैं उसको बोलते हैं उसका उच्छारन करते हैं तो वह सह स्वर होता है और सह स्वर वाचन में सबसे बड़े ध्यान रखने की जो आवशक्ता है वो है कि हमारा जिस्वर है वो लेमे होना चाहिए ताल होनी चाहिए हमारी रिदम होनी चाहिए, उसके साथ साथ गती होनी चाहिए, यती होनी चाहिए, आरो होना चाहिए, अवरो है, एवं व्याकरन आदी चिन्नों का प्रियोग निश्चित रुप से होना चाहिए और स्वर के साथ हम पढ़ेंगे उसको, दूसरा आता है मोनवाचन, जब किसी भी लेक को या होता है, अर्थात कहने कातात पर यह है कि एक व्यक्ति जब वाचन करता है, या अनेक व्यक्ति जब सहस्वर वाचन करते हैं और सहस्वर पठन करते हैं, तो उस पठन के लिए सामने आपको कोई सुनने वाला होता है, कोई श्रवन करता होता है, जो आपको और एक समोह को वो सुनने के अंतरगत स्वर तो है लेकिन आवशक नहीं है कि वो सुना गया जो हमारा गज्धान्स, पध्धान्स, कहानी, कविता, आदर्ष वाचन या कोई लेक या कोई कता, उपन्यास, निबंद चो भी है उसको शोता गहन रूप से उसे समझ पाए, उस परचिंतन कर पा है, इसलिए स्वर वाचन के बाद दूसरा जो वाचन का और पठन का हमारा प्रकार है, वो हमारा होता है मोन पठन, मोन पठन अपने आप में जो मोन शब्द है, वही उसको परिभाशित कर रहा है, मोन, चुप रह करके, हम किसी भी पाठे सामगरी को पढ़ रहे हैं, लेकि इसा पठन होता है, जो चुप चाप एक क्राग्र हो करके व्यक्ति उसको पढ़ता है, सहस्वर पठन, मोन पठन के बाद में हमारा एक और पठन का प्रकार है, वो आता है, समवेत पठन, समवेत को हम सामोहिक पठन भी कह सकते हैं, दो, दो से अधिक या एक पूरा समु हू किसी पत्र को, किसी लेक को, किसी भाषन को, निबंद को, या कहनी को, कवीता को, या श्रोक को, जब एक साथ, उच्य स्वर में जब उच्चारित करते हैं, सामोहिक रूप से जब उनका पठन होता है, गान होता है, तो वो समवेत पठन कहलाता है, और समवेत पठन जो है, सामोहिक पथन भी होता है, हमने पथन क्या है और पथन के प्रकार कौन-कौन से है, आज हम इस पर चर्चा कर रहे हैं, तो इसमें हम सबसे पहले हमने पथन के अभी भी तीन प्रकारों की चर्चा करी, सैसवर पथन, मोन पथन और उसके बाद में हमारा सम्वेत और सामोहिक प में शुद्ध तथा उच्चारण इसपस्ट होना चाहिए उसमें गती होनी चाहिए यती होनी चाहिए लाल ले ताल स्वर आरो है अवरो है और विरामादी चिन्नों को ध्यानमा रखकर प्रवा और प्रभाव के साथ पढ़ने की दक्षता का विकास किया जाता है अध्धाप से कभी भी किसी को प्रभावित नहीं कर पारा गती होनी चाहिए किस गती से आप पढ़ रहे हैं उसके साथ साथ आपका ले होना चाहिए आप ले में बात कर रहे हैं मैं यहां पर एक उधारन से आपको इसको समझाना चाहूंगी कि मान लेजिए कि काववे पाठ हो रहा है और काववे पाट में हमने एक कवीता जो है वो उसको हम पढ़ रहे हैं तो उसमें यती और गती को किस प्रकार से हम प्रियोग कर सकते हैं तो हम पढ़ रहे हैं हम बोल रहे हैं और हमने कहा यदपी मैं जानती हूँ यदपी मैं चानती हूँ कि मैं द्रोणाचारिय जैसी नहीं किन्तु किन्तु तुम अर्जुन बनो ये एसंभव भी तो नहीं इसमें आपने देखा हो गए ये जो दो पंक्तिया मैंने उच्चारित करी इन दो पंक्तियों में आरो है और अवरो है भी है कहां आपका स्वर उपर जा रहा है कहां आपका स्वर नीचे आ रहा है और कहां आप उसको विराम दे रहे हो जब मैंने कहा कि यदपी मैं चानती हूँ कि मैं द्रोणाचारिय जैसी नहीं किन्तु तुम अर्जुन बनो ये एसंभव भी तो नहीं तो इस तरह से जो सहस्वर वाचन होता है उसमें स्वर के साथ साथ हमारे जो बाकी जो हमारे नियाम वली है उनका भी ध्यान में रख जाना आवशक होता है सिक्षक कक्षा में जब पढ़ाता है कक्षा कक्ष में जब सिक्षन, प्रसिक्षन और अधीदम की प्रिक्रिया चलती है, तो शिक्षक पढ़ाते समय आधर्श वाचन करता है, आधर्श वाचन से अभी प्राय है कि इस तरह का वाचन, जो श्रोता को, श्रवन करता हो को, जो सामने आपके चात्र बेटे हैं, उनक प्रभावित करें, उनको समझ में आए, आपका स्वार इसपस्ट हो और वो उसको अनुकरन करने के लिए प्रेरित हो, कि वो आपको अनुकरन करें, आपके पीछे-पीछे चलने की कोशिश करें, ऐसे में अध्यापक का स्वार जो है, वो आदश वाचन होता है, तभी छात्र और चात्राएं, उस सहस्वार वाचन का बाद में अनुकरन वाचन करते हैं, और इस तरह से सहस्वार पाठन का जो अधिगम प्रक्रिया है, उसमें चात्र और अध्यापक, या फिर दो या दो से अधिक व्यक्तियों का समुह, और अनेक व्यक्ति और अनेक विद्यार्तिय का समूं सैस्षवर वाचन करते हैं ये तो बात हुई कि सैस्षवर पठन है क्या इसके बाद में इसके साती साथ आज ये भी समझ ना हमारे लिए आउशक है और समझ लेना चाहते हैं आपके साथ step how can a जहुँगी कि सैस्षवर पाठन का सैसwelt पठन का शिक्षा में महत्व क्या है क्योंकि भाशा शिक्षन की हम बात कर रहे हैं शिक्षन की बात कर रहे हैं और शिक्षा की जो चार आधार भूत इस्तमब है हमारे श्रावन, वाचन, पथन और लेखन इसमें इनका सिक्षा से क्या महत्व है तो सैस्वर पठन की शिक्षा में महत्व की जब हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले महत्व को हम देखते हैं प्रती दिन के आवशक्ता आप प्रती दिन सुबह प्राते काल उठते हैं उस आवर उठने के साथ साथ ही आपकी प्रती दिन के आवशक्ता है कि अप अपने गुरूचेनों को, आप अपने अभिभावों को, आप अपने अग्रेजों को और अनुजों को सबको प्रती दिन अभिवादन करते हैं, नमश्कार, प्रेनाम, गुड़ बॉर्निंग, जो भी जो भी आपकी परंपरा है, वो आप करते हैं, और उसके बाद- की आवशक्ता है आप कहीं जा रहे हैं आपका वारतालाप हो रहा है आपकी बातचीत हो रही है इन सब के लिए पठन के आवशक्ता पढ़ती है और सबसे बड़ी पठन की जो आवशक्ता है वो है ना कि देनिक समाचार पत्रों को आप पढ़ते हैं विद्याले में आप जात का शिक्षा में महत्व है सैस्वर पठन का शिक्षा में दूसरा जो महत्व है वो होता है आत्मविश्वास में व्रदी आप सभी लोगों ने देखा होगा आप विद्यार्थी के रूप में और आप निर्देशक के रूप में परामर्श दाता के रूप में अभिभावक के और सबंदी के रोप में आपने देखा होगा कि अलप भाशी जो लोग होते हैं वो ये कहना तो अतिशोक्ती होगा कि उनमें आत्मविस्वास की कमी होती है लेकिन यदि हम स्वर के साथ किसी चीज को या किसी वस्तु को किसी लिखे सामकरी को पढ़ रहे हैं तो निश्चत र व्रदी में क्योंकि हम किसी चीज को पढ़ रहे हैं हमें को हमें कोई सुन रहा है और हमें सुनने के साथ साथ जब हम एक बार दो बार तीन बार अपनी बात को कहते हैं तो धीरे दीरे हमारे अंदर आत्मविस्वास में व्रदी होती है और शिक्षा में जो शिक्षा में प्रचार और प्रसार और उसके अभिव्यक्ति मुश्किल है तो आत्मविश्वास यदि आप में होगा तो निश्चित रूप से आपने जो प्राप्त किया हुआ ज्यान है उसको आगयाब बढ़ा सकते हैं तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि सेस्वर पठन जो है उसका सि जब उस पठन प्रक्रिया से गुजरता है वो पढ़ता है तो पढ़ेगा जब तो निश्चित रूप से आप किसी चीज को पढ़ रहे हैं तो निश्चित रूप से आप जब पढ़ रहे हैं तो श्रोता कोई और है श्रवन किसको कोई और कर रहा है और जब आप किसी को तो पाठक कोई और है इस दोनों पठन और स्रवन की जो हमारी प्रक्रिया है उसमें शब्दों के वाक्यों के उच्चारण का बड़ा महत्व है और जब हम बोलते हैं तो निश्चित रूप से हमारे जो हमारे सामने जो स्रोता है हमारे सिक्षक है हमारे अभिभावक है हमारी मित्र मंडली है जो भी है वो हमें शुद्ध और अशुद्ध का ज्यान करवाती है और साथ ही साथ धीरे धीरे जैसे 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 ज्यान का विस्तार और विकास होता है हमारी अनुभव शेलता बढ़ती जाती है वैसे वैसे पठन से हमारे उच्चारन में शुद्धता आती ह और शिक्षा में उच्चारन का बहुत अधिक महत्व है मनोरंजिन का साधन पठन जो है वो केवल प्रतिदिन के आवशकता आत्मिस्वास में ब्रद्धी और उच्चारन की शुद्धता तक ही सीमित नहीं रह जाते हैं सैस्वर पठन जो है, वो मनोरण जिन का विसादन है, जब कहीं आप लोग निकलते हैं और मान लिजे कि आप किसी पार्शाला के विध्याले के किसी संसान के बार से आप निकल रहे हैं और वहाँ पे जब आप देखते हैं कि एक स्वर में जब वहाँ पे प्रात्वर सभा का आयोजन होता है वहाँ पर रास्त गिद गया जाता है और वहाँ पर मंत्रों का उच्चारन होता है तो निश्चित रूप से रास्ते चलता व्यक्ति भी मंत्र मुग्द हो जाता है और उसका मनोरंजन हो जाता है भजन है मंदिर में होने वाली प्रात्नाई है या फिर कहीं प पठन किसी भी, चाहे वो मंत्रों का उचारण हो, चाहे वो कावे पाठ हो, चाहे वो कोई भी चीज हो, जब वो सैस्वर के साथ पठन होता है, तो उससे हमारा मनोरंजिन होता है, सैस्वर पठन में सिक्षा के महत्व में एक और बहुत ही महत्वपून और आधार भूत जो हम इसा हमारा बिंदू है वो ये है कि मोन पाठ के लिए तैयार होना अभी अभी हमने बात करी जो पठन के प्रकारों की तो हमने सबसे पहले कहा सैस्वर पठन उसके बाद मैं हमने कहा मोन पाठकरना मोन पठन करना सैस्वर पठन जब हम करते हैं तो हम लिखित सामगरी को उच्चारित करते हैं और उसका अर्थ ग्रहन करते हैं लेकिन सैस्वर पठन का एक दोश है कि वहां उसके विशलेशन और प्रतिक्रिया का अवसर हमें प्राप्त नहीं होता है गहन अध्यन एकांकी चिंतन मनन प्रतिक्रिया अभिव्यक्ति और विशलेशन और संसलेशन का जो कारिय होता है वो मोन पठन में होता है जब हम मोन पाठ करते हैं मोन रूप से पढ़ते हैं तब वो होता है तो सैस्वर वाचन से हमें पढ़ने की एक महत्वा कांक्षा एक आकांक्षा एक अभिव्रति एक आदत हमें विक्षित होती है और वो हमारे मोन पाठ के लिए आधार का काम करती है वो हमारी नीव को तयार करती है तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि मौन पाट के लिए आधार जो है, वो हमारा सैस्वर पथन है, जिसका सुखषा में अतधिक महत्व है, मौन पाट क्या है, हमने मौन पथन की बात करी, तो अब हमें यह भी जान लेना होगा, कि मौन पथन आकी रहे है क्या, मौन पथन कहते क से हैं मोन पठन का सिक्षा में विसेश महत्व है ये बात मैं आप लोगों को बता चुकी हूं सहस्वर के उप्रांत गहन अध्यन के लिए मोन वाचन किया जना नीतांता अवशक है स्वर के साथ आपने पढ़ लिया आपके सामने जब आप पढ़ते हैं तो आपके सामने पत्र होता है, आपकी पाठ्थे पुस्तक होती है, आपकी भाशन की, भजन की, प्रेनादा, कहानियों की, कोई भी आपके पास पुस्तक हो सकती है, लेख हो सकता है, पत्र हो सकता है, निबंध हो सकता है, उपन्यास हो सकता है, जब आप पठन करते हैं, से स्वर पठन करते है तब केवल आप उसको उच्चारित करते हैं आप उसको पढ़ते हैं और पढ़ते हैं उचे स्वर में पढ़ते हैं स्वर के साथ पढ़ते हैं और उसका केवल पठन करते हैं मतलब कि आप उसका अर्थ ग्रेन कर रहे हैं और बस पढ़ रहे हैं लेकिन मोन पठन जो होता है उस में आप एकांकी एकांक रिचित हो करके गहन अध्यन से उसको पढ़ते हैं, उसका चिंतन मनन करते हैं, विश्लेशन संसलेशन करते हैं और उसके बाद अपनी प्रिकृतिक्रिया को व्यक्त करते हैं. तो इसलिए जो मौन पथन है वो हमारा कम समय में अधिक चिंतन और मनन का विकल्प हम कह सकते हैं शिक्षा के उच्छे इस्तर पर अधिकांस तर मोन पठन किया जाता है क्योंकि शिक्षा का जो उच्छे इस्तर है वहाँ पर सैस्वर पठन की उतनी उपियोगिता नहीं होती है सैस्वर पर्थन हमारा जो है वो प्रात्मिक कक्षाओं के लिए है प्रारंबिक कक्षाओं के लिए है और इसी भाती जो हमारा मोन पर्थन है वो हमारे उच्छे इस्तर की जो माध्यमिक और उच्छे तर माध्यमिक और उसे उपर जो हमारी उच्छे की जो सिक्षा है उसके लिए अधिकांस से मोन पठन किया जाता है, इस प्रकार से मोन पठन और मोन पाट का अभी प्राई हुआ, ज्यान को आत्म साथ कर लेने के क्रिया, यानि जो ज्यान आप मोन पढ़ करके प्राप्त कर रहे हैं, उसको अपने अंदर समाहित कर लेना, उसे आत्म साथ कर लेना, मोन पठन का शिक्षा में महत्वी, मोन पठन क्या है, ये जानने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और इसमें विचार करते हैं कि मोन पठन का आखिर शिक्षा में महत्वी क्या है, सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो मोन पठन होता है, वो अभी भी मैंने आप लगों से कहा कि वो चिंतन और मनन की प्रक्रिया है, वो एकाग्रचित हो करके किया जाता है, उसका विशलेशन और संसलेशन संभव है, तो इसलिए उसका शिक्षा में महत्व है कि एक तो वो तिव्रगती से होता है, तेजी से होता है, आप जब सहस्वर पाठ करते हैं, सहस्वर पठन करत तो उस समय आपकी जो तक्ति है या आपकी जो उर्जा है वो उस स्वर को अपने मुख से बहार निकालने में बोलने में लगती है लेकिन जब हम मोन पार्ट करते हैं तो हमारा मोन पार्ट में हमारा जो मुख है उसको उसका उपयोग नहीं होता हमारी जो हमारा जो मस्तिक्स ह और हमारी जो आखे है और हमारा जो चिंतन और मनन का है वो उसमें लगता है और इस प्रकार से मोन पठन की जो गती है वो बढ़ जाती है और वो तिवरता से हमें सिक्षा और ग्यान राप्त होता है इसमें समय की वच्चत होती है क्योंकि बोलने में बोलने में हमारा समय अध परश्तुत करें और वो हमारा समय जो सीमा है या समय का प्रबंदन है वो गड़ बड़ा जाता है और उसने समय हमारा जादा लग सकता है इसके साथ साथ विद्यार्थि अधिक देर तक पढ़ सकता है मैंने अभी पहले भी आप से कहा है कि उर्जा का संचे होता है मोन पठन म और सेस्वर वाचर में उर्जा खर्च होती है उर्जा हमारी जो है वो लगती है तो उर्जा का जब हम संचे करते हैं तो जब उर्जा हमारे पास अधिक होती है तो स्वाभाविक है कि उसमें हम अधिक देर तक जो बची हुई उर्जा है उसमें हम मस्तिक्स को अधिक देर कि अधीक देर तक UK में ला सकते हैं और अधिक देर तक हम उसको पढ़ सकते हैं तो मोन जो पठन है उसमें विद्यारती काफी समय तरका विख्षित होगों I am gonna स्वाध्याय होता है स्वम अध्धन करना और उस स्वाध्याय की प्रवर्ति का विक्षित होती है मौन पठन में क्योंकि पठन सैस्वर पठन जो है उस सैस्वर पठन में स्वाध्याय नहीं है उसमें सिक्षक विद्यार्थियों के लिए पठन करता है और विद्यार्थी कक् में निर्देश दिये गए अनुदेशों और निर्देशों का पालन करता है या फिर जो हमारे समाचार पत्र हैं या जहां पे हम भाषा का प्रयोग करते हैं और जहां पे हमें भाषन देना होता है वाद विवाद होता है वारता ही होती है शक्षिक वारता ही होती है वहाँ पे हम अन्य लोगों के लिए तुनाने के लिए श्रवन करता को धान में रखकर करें हम सहसवर पथन करते हैं, लेकिन जो हमारा मोन पथन होता ह acquainted होता है वह अपने स्वेम के लिए होता है, इसलिए कहागया है कि इसमें स्वाध्धाय की प्रवर्ती विक्षित होती है, स्वम बैठ करके पढ़ने की होती है और यह जो उच्चे कक्षाएं है और उच्चे स्थर की शिक्षा है उसमें यह बहुत ही उप्योगी है विद्यार्थियों में एकागरता विक्षित होती है जब मौन पठन किया जाता है तो निश्चित रूप से जो पाठक है जो विद्यार्थियों उसमें एकागरता विक्षित होती है क्योंकि उस समय उसका पूरा धान समस्त उसकी जो उसकी नेत्र उसका मस्तिक्स और उसकी सा आ सकती है तो मोन पठन जो है हमारा हो सिक्षा में एक महत्वपून चर्ण है और मोन पठन के बिना हमारी सिक्षा अधूरी रहती है ये कहना गलत नहीं होगा मोन पठन का सक्षा में महत्व की बात करने के बाद, अब जो तीसरा हमारा पठन का प्रकार है, समवेत पठन क्या है? इस पे हम बात करेंगे, इस पे हम चर्चा कर रहे हैं, समवेत पठन, समवेत और सामुहिक पठन. सबसे बेले तो ये जान लेना आवशक है कि सम्वेत और सामुहिक पठन है वो दोनों एकी चीजे हैं सम्वेत एक साथ सामुहिक समुहूं में करना लिखित साहित, लेख, पाठ, सामगरी को विद्यार्थ्यों द्वारा कक्षा में उच्छे स्वर में सामुईक रूप से जब पढ़े जाने जाता है तो उसे हम सम्वेत पठन करते हैं सामुई पठन करते हैं, कि एक साथ पढ़ा जा रहा है, संबेत पठन प्रात्मी कक्षाओं में प्रभावशाली रहता है, और इस विधी से विद्यार्ती, पाठ और ज्यान, दोनों को ही सिग्रेता से ग्रहन कर लेते हैं, प्रात्मी कक्षाओं में आप याद कर रहे होंगे, कि चाहे आपको कविता पाठ कराया गया है, चाहे आपको प्रात्ना सभा करवाई गई है, चाहे आपको और कोई चीज करवाई गई है, पाहड़े याद करवाई गई हैं, जो भी करवाया जाता है, वो सम्वेश्वर में ऐसे ही जब विद्यालियों में गायत्री मंत्र का उच्छारन होता है या राष्टगान गाया जाता है राष्टगीत गाया जाता है या और कोई अगर प्रातना हम कर रहे हैं तो वो सम्वेश्वर में करते हैं और वो हमें कंठस्त हो जाती है आप सभी इस बात से सैमत होंगे कि पूजा की कोई विधी है कोई गायत्री मंत्र है चाहे वो फिर आपके कोई भी इस्तुती है या कोई भी श्रोक है उनको रटने की अपेक्षा यदि सैस्वर बार-बार यदि उसका पठन किया जाता है तो वो आसानी से हैं सिग्रिता से हैं और स्व समाभाविक रूप से वो याद हो जाती है तो इसको कंठस नहीं करना पड़ता है तो सम्वेत पठन जो है हमारा वो सामोईक पठन भी है सम्वेत पठन का शिक्षा में महत्वर सम्वेत पठन दो या दो से अधिक जो व्यक्ति है ये मिलकर के उच्छे स्वर में जब किसी लिखिस सामकरी, अत्वा पाठ को पढ़ते हैं, तो उसे हम सम्वेत और सामोईक पठन कहते हैं, अधिकांस्ते प्रात्मिक कक्षाओं में सम्वेत और सामोईक पठन का प्रियोग किया जाता है, इस विधी में 2-5 विध्यार्थी सम्वेत पठन करते हैं और सेश उनका अनुक केवल अनुकरन से सीखना चाते हैं तो उस अनुकरन की इस्तिती में समवेद पठन सबसे ज़्याधा आउशक है आपने मंदिरों में देखा होगा आपने पार्शाला में देखा होगा आपने विभिन संस्ताओं में देखा होगा वहाँ पर जो भी पठन होता है वो सामोईक से होता है सामोई करूप से उसे पढ़ा जाता है और आप एक बार लोट जाएए अपने विद्ध्याले की ओर अपने बच्वन की ओर लोट जाएए या मैं यह कहूंगी कि अपनी प्रात्मिक अक्षाओं की ओर लोट जाएए आप वहाँ पे देखेंगे कि आप जब प्रात्ना सभा में दो पांच और आठ विद्ध्यार्थी आगे खड़े हो जाते हैं वो निर्देशित भी करते हैं उसके बाद निर्देशन करने के साथ साथ वो प्रात्ना सभा कराते हैं जिसमें दो पंग्तिया वो विद्ध्यार्थी जो आगे की पंग्ति में खड़े हैं पहले पठन करते हैं उसके बाद बाकी समस्त विध्यारती समवेद पठन करते हैं सामोई कुरूप से उसका अनुकरन करते हैं उसका अनुश्रन करते हैं और सामोई कुरूप से पढ़ते हैं आज हमने पठन के जो विभिन प्रकार है वो पठन के विभिन प्रकारों में हम पठन के प्रकार में सबसे पहले हमारा आता है सैस्वर पठन स्वर के साथ में पढ़ा जाने वाली क्रिया स्वर के साथ में जो क्रिया है वो हमारी सैस्वर पठन है सैस्वर पठन के बाद में दूसरी जो हमारा पठन का प्रकार आता है वो हमारा आता है मोन पठन जो हमने सैस पठन किया उस पठन को आत्मसात करने के लिए अपने अंदर समाहित करने के लिए जब हम उसे एकाग्र होकर के शांत चित से मोन रह करके जब हम उसका पुने पठन करते हैं तो वो हमारा मोन पठन होता है और मोन पठन में हमारे विसलेशन और प्रतिकिर्या के अवसर हमें उ सामुहिक और सम्वेद पठन समुहु में जो पाठ किया जाता है पढ़ा जाता है पठन किया जाता है एक समुहु में एक साज्यो किया जाता है वो हमारा है सम्वेद पठन इन सभी जो पठन के प्रकार है इनका सिक्षा में बहुत महत्व है क्योंकि सिक्षा हमारी जो है वो आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है जन्म से लेके म्रत्यु प्रेज़ जब बालक का जन्म होता है तो सबसे पहले वो सुनता है और श्रवन जब बालक करता है तभी बालक वाचन कर पाता है वाचन करने वाला बालक पठन कर पाएगा और जो पठन करने में शक्षम होगा वही बालक निश्चित रूप से लेखन कर पाएगा तो जो सिक्षक शिक्षन अधिगम के में जो सिक्षन है उस सिक्षन के जो चार हमारे प्रतिबिम्भ इस्तंब जो हमारे हैं उन चारों इस्तंबों में पठन अत्यन्त आवशक है आपने अपने दादी नानी या उसे भी आगे की एक पीड़ी की हम बात करें तो देखा होगा कि पठन आवशक सिक्षा में इसलिए भी है क्योंकि अगर आप पढ़ नहीं सकते तो आप अपने ज्ञान का विस्तार और विकास नहीं कर सकते हैं पठन करने वाला व्यक्ति ही निरंतर इस बात से मैं ऐसे मेत नहीं हूँ और आप भी नहीं होंगे कि जिसे पढ़ना नहीं आता वो बुद्ध जीवी नहीं है या उसमें ज्ञान की कमी है या उसमें अनुभव की कमी है लेकिन पठन में अनिवारियता ये है कि पढ़ने वाला व्यक्ति देश और विदेश वो केवल स्रोता तक सीमित नहीं रहता है श्रोता के बाद भी वह आगे अपना पढ़ करके समाचार पत्रों से, पुस्तकों से, उपन्यासों से, विभिन माद्यमों से वो पढ़ सकता है तो पढ़ना जीवन में बहुत ही आवशक है और शिक्षा के लिए तो पठन आवशक है क्योंकि केवल स्रोता रहे के तो आप शिक्षारती बन नहीं सकते इस विशे पर चर्चा करी, मैं आशार रखती हूँ, मैं उमीद करती हूँ कि निश्चित रूप से आप भी अपने व्यवसाईक और व्यक्तिगत जीवन में जो पठन के प्रकार हैं, उनके आवशकताई हैं, उनकी उपियोगिता हैं और पठन का सिक्षा में क्या महत्व है, इस चीज से को आज भली बाती समझ पाएं होंगे, इससे लाभानवित होएं होंगे, और NIUS के, DLA के इस कारिय करम में जो भाशा शिक्षन में हम पठन के उपर आज हमने विस्तार से चर्चा करी, इसके लिए मैं आप सबका अभी दंदन करती हूँ, आपका धन्यवाद करत आप सबको नमस्कार करती हूँ, नमस्कार